देखो अब जरा ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट को देखें। मान लो मेरे पास ये दो सर्कल हैं, ठीक। देखो ये इसका सेंटर है सी वन और ये इसका सेंटर है सी टू। यहां से इसको मिलाया, देखो ऐसे करके, ये, ये मान लो टी टू है और ये मान लिया टी वन है, है ना। देखो मान लिया ये टी टू है, ठीक। ये इसका रेडियस आर वन है, देखो ये इसका रेडियस आर टू है, ध्यान दो, ठीक है। इसको देखो मैंने इससे मिला दिया, है ना, और देखो दूसरा ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट ऐसे है, है ना। मान लो ये पी पॉइंट पर काट रहा है, है ना। दो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट बनते हैं, एक ऐसे बनता है और एक ऐसे बनता है। देखो ध्यान दो, यहां पर भी अगर हम ध्यान दें, देखो ये triangle, देखो ये एंगल 90, ये एंगल 90 और ये एंगल आपस में बराबर है ना, तो दो एंगल बराबर हो गए, तो इसका मतलब दोनों triangle सिमिलर हो गए। तो देखो triangle P C one T one similar to triangle P C two T two, ध्यान दो ऐसे है ना। देखो P C one T one और P C two T two दोनों triangle देखो आपस में सिमिलर हो गए। अब देखो अगर वो सिमिलर हो गए हैं तो हम कह सकते हैं C one P upon C two P बराबर क्या हो जाएगा बोलो, R one by R two. तो देखो जैसे अगर हमें सी वन मालूम हो और सी टू मालूम हो, और देखो पी पॉइंट ये है, इसका रेशो क्या है, इसका रेशो है आर वन और आर टू। तो इस पी पॉइंट को हम इंटरनल डिवीजन फार्मूले से निकाल सकते हैं। ये एक्स वन वाई वन होगा, ये एक्स टू वाई टू होगा, ये एम होगा, ये एन होगा, है ना। देखो हम इस सी पी पॉइंट को इंटरनल डिवीजन फार्मूले की हेल्प से निकाल सकते हैं ना, पी पॉइंट को, है ना। ये सी वन सी टू को आर वन आर टू के रेशो में इंटरनली डिवाइड कर रहा है, ठीक है। अच्छा अब देखो ध्यान दो, जैसे ये जो टी वन टी टू है इसे कहेंगे क्या, लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स, है ना, common tangent, length of transverse common tangent. देखो इसको भी हम निकाल सकते हैं। देखो इसे कैसे निकालेंगे, है ना। ये देखो C one P C two P का रेशो क्या है, R one by R two, ये C one P C two P का रेशो है। देखो इसको निकालेंगे कैसे, देखो इसको निकालने का तरीका यहाँ पर ये है कि देखो क्या करेंगे, यहाँ पर ध्यान दो कि इसके पैरेलल लाइन यहाँ से ड्रॉ करेंगे ऐसे करके, ये टी वन टी टू के देखो ये पैरेलल लाइन यहाँ से ड्रॉ की है ना। देखो ये मान लो सी टू एम है, ये लाइन देखो इसके parallel T one T two के देखो पैरेलल ये लाइन मैंने ड्रॉ की एम सी टू, है ना। देखो ये एंगल 90 है तो ये भी एंगल 90 होगा। अब देखो ध्यान दो क्या हो रहा है, triangle C one C two M को देखो, triangle C one C two M को देखो, देखो है ना, सी वन सी टू को मैंने डी मान लिया, सेंटर्स के बीच की डिस्टेंस को देखो C one C two distance को मैंने डी मान लिया। देखो ये आर वन है, ये are to है, तो देखो यहाँ पर ये पॉइंट टी वन है और देखो ये भी are to हो जाएगा, are to ध्यान दो क्योंकि ये are to है तो ये भी are to हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा बोलो आर वन हो जाएगा, ध्यान दो। तो देखो अगर हम सी वन सी टू को डी मान लें तो देखो triangle C one C two M को देखो ये एंगल 90 है, तो हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं देखो डी स्क्वायर बराबर डी स्क्वायर बराबर R one plus R two का whole square plus C two M का स्क्वायर, है ना, सी टू एम। और देखो सी टू एम ये टी वन टी टू के इक्वल हो जाएगा, है ना, क्योंकि देखो ये इसके पैरेलल है तो जितना डिस्टेंस सी टू एम होगा उतना ही डिस्टेंस देखो ये टी वन टी टू हो जाएगा। तो अगर हम इस triangle में देखें, इस triangle में देखो ये एंगल 90 है तो क्या होगा सी वन सी टू का स्क्वायर बराबर देखो ये R one plus R two का square plus C two M का स्क्वायर, वही देखो हमने यहाँ पर लिखा C two M T one T two होगा। देखो यहाँ से हम सी टू एम निकाल सकते हैं, क्या होगा under root D square minus R one plus R two का होल स्क्वायर, और सी टू एम क्या है T one T two, under root of D square minus R one plus R two का होल स्क्वायर। देखो ये आ गया length of transverse common tangent, देखो ये आ गया है ना length of transverse common tangent. देखो ये T one T two length आ गई, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट की लेंथ को निकालने का देखो ये एक फार्मूला हमें मिल गया, ध्यान दो है ना, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट की लेंथ को निकाल, देखो इसको ऐसे भी निकाल सकते हैं कि पी टी वन निकालो और पी टी टू निकालो, दोनों को सम कर दो, है ना, टी वन टी टू को देखो निकालने का एक तरीका ये भी है, P T one plus P T two ऐसे भी कर सकते हैं ना। मतलब पी पॉइंट पहले निकालो, उससे इस सर्कल पर टेंजेंट की लेंथ निकालो अंडर रूट एस वन से, फिर इस सर्कल पर टेंजेंट की लेंथ निकालो अंडर रूट एस वन से, और पी टी वन और पी टी टू को ऐड करेंगे तो हमें टी वन टी टू मिल जाएगा, मतलब ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट की हमें लेंथ मिल जाएगा। और देखो इसी को निकालने का एक और फार्मूला हमारे पास ये आ गया, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट की लेंथ को निकालने का। तो ध्यान रखना कि हम पी पॉइंट भी निकाल सकते हैं इस इंटरनल डिवीजन फार्मूले से। अब देखो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट जो है वो यहीं पर बनता है, दो है ना, तो दो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट देखो यहां पर बनता है। देखो ध्यान दो, जैसे जब दो सर्कल एक्सटर्नल टच कर रहे थे ऐसे करके, देखो ये, ये तो देखो ये सी वन है और देखो ये सी टू है, ठीक है, ये देखो यहां पर सी टू है, ये देखो इनका पॉइंट पी है, पी। तो देखो इसमें भी अगर हम ये टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो सी वन पी और सी टू पी का रेशो क्या हो जाएगा, R one upon R two हो जाएगा, ध्यान दो। तो इस वाले केस में भी सी वन पी और सी टू पी का ratio R one upon R two रहेगा, क्योंकि देखो ये डिस्टेंस होगा इसका रेडियस और ये डिस्टेंस होगा इसका रेडियस, दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमें सी वन पी और सी टू पी का देखो रेशो मिल जाएगा R one by R two. तो चाहे एक्सटर्नल टच करें चाहे ये वाला केस हो, पी का रेशो यही रहता है, C one P C two P का ratio R one by R two रहता है, यहां पर ध्यान दो। तो ये केसेस हमें ऐसे करने हैं ना। तो देखो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट का लेंथ, ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट का लेंथ, ये सारे फार्मूले हमें याद रहने चाहिए। डी क्या है? डी है सेंटर्स के बीच का डिस्टेंस, सी वन सी टू के बीच का डिस्टेंस। लिखो जरा इसको ध्यान से।